माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आज हम जो है mailing tab के अंदर क्रिएट mail merge के बारे में जानेंगे। मेल मर्ज क्या होता है और इसे कैसे तैयार करते हैं। यहाँ पे मेल मर्ज के तौर पे हम जो एक लेटर यहाँ पे तैयार करना सीखेंगे। छह स्टेप का यूज़ करके आप जो है आसानी से मेल मर्ज बना सकते हैं। आप देख रहे हैं Subjectgo, मैं हूँ राजकुमार सिंह। तो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो मेल मर्ज के बारे में सीखने के लिए सबसे पहले MS word ओपन कीजिए। MS word ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है mailing tab के अंदर और यहाँ पे मिलता है आपको स्टार्ट मेल मर्ज। इससे पहले के video में मैंने आपको इन्वेलप के बारे में और लेवल्स के बारे में सिखाया था। अगर आपने ये video नहीं देखा है तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप इन्वेलप और लेवल्स के बारे में सीख सकते हैं। आज के इस video में जानेंगे स्टार्ट मेल मर्ज के बारे में। इसके अंदर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे देख सकते हो ऑप्शन दिए गए, जैसे कि letter, email message, envelope, labels, directory, ये सारे तरह के डॉक्यूमेंट जो होते हैं वो आप स्टार्ट मेल मर्ज के अंदर तैयार कर सकते हैं। अब सबसे पहले ये जानते हैं कि मेल मर्ज होता क्या है। देखिए मेल मर्ज क्या होता है। मेल मर्ज काम करने का एक तरीका होता है, यानी प्रोसेस होता है। इसमें जो है कई तरह के डॉक्यूमेंट जो है लोग तैयार करते हैं। जैसे कि बात करें तो लेटर तैयार करते हैं, ईमेल मैसेज तैयार करते हैं, इन्वेलप्स तैयार करते हैं, लेबल्स तैयार करते हैं, डायरेक्टरी तैयार करते हैं, कैटेगरी तैयार करते हैं और भी बहुत सारे अलग अलग प्रकार के डॉक्यूमेंट जो वो इसमें तैयार किए जाते हैं। और ये डॉक्यूमेंट तैयार करने का जो प्रोसेस होता है उसे जो है हम मेल मर्ज के नाम से जानते हैं। तो आइए आप जो है स्टार्ट मेल मर्ज का यूज़ करना सीखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आज हम एक लेटर तैयार करेंगे। तो लेटर के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे लेटर पे। लेटर के लिए जब आप लेटर पे क्लिक करेंगे तो जो पेज का साइज है वो लेटर के हिसाब से आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, पहले तो आपको अपना लेटर यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो मैं जो है यहाँ पे एक लेटर छोटा सा जो है एग्जाम्पल के लिए टाइप कर लेता हूँ। तो लेटर लिखने के लिए जैसे कि मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे एक जो है लेटर तैयार कर देता हूँ। ये जो है मैंने यहाँ पे एक लेटर टाइप कर दिया है और इसे थोड़ा सा नीचे टाइप करता हूँ। और लेटर में होता क्या है, पहले भी मैंने आपको बताया था पिछले video में, लेटर में क्या होता है, ऊपर जो है उस व्यक्ति का नाम होता है जिसे हम ये लेटर भेजना चाहते हैं और नीचे जो है हमारा नाम होगा, यानी कि मेरा नाम होगा, क्योंकि मैं जो है लेटर भेज रहा हूँ। तो जो भी ये लेटर को पढ़ेगा उसे पता चल जाएगा कि इस लेटर को किसने भेजा है। तो नीचे जो है यहाँ पे मैंने धन्यवाद लिख दिया है और उसके बाद यहाँ पे अपना नाम मैं नीचे टाइप कर देता हूँ। यहाँ पे ये मैंने नाम दे दिया, चाहे तो यहाँ पे आप डेट भी डाल सकते हैं। और अब क्या करना है आपको, यहाँ पे जो लेटर मैं तैयार कर रहा हूँ ये सिंगल लेटर नहीं तैयार कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे एम्प्लॉय को, बहुत सारे वर्कर को लेटर ये भेजना है, यही लेटर भेजना है सेम। लेकिन होगा क्या, ऊपर जो नाम है वो ऊपर नाम चेंज हो जाएगा। जैसे कि आकाश को भेजना है तो ऊपर आकाश डलेगा, फिर मोहन को भेजना है तो मोहन, रवि को भेजना है तो रवि, यानी कि सभी को ये पर्सनल लेटर के तौर पे मिलेगा। लेकिन जो इन्फॉर्मेशन है सभी को यही इन्फॉर्मेशन के बारे में बताना है, यानी कि सभी को यही बताना है कि ऑफिस जो है वो एक तारीख से खुल गया है। तो इसके लिए जो है हमें मेल मर्ज का यूज़ करना पड़ता है जब हमें एक ही चीज़ जो है बहुत सारे लोगों को भेजना हो अलग अलग करके।
तो इसके लिए जो है दूसरा स्टेप है यहाँ पे सेलेक्ट रिसिपेंट, यहाँ पे क्लिक करना है। इतना इन्फॉर्मेशन लिखने के बाद यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको लेना है टाइप न्यू लिस्ट। अब क्योंकि यहाँ पे मैं जो है एक नया एड्रेस लिस्ट तैयार कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं चुनूंगा टाइप न्यू लिस्ट। अगर पहले से आपके पास लोगों के यानी कि व्यक्तियों के नाम और एड्रेस, फ़ोन नंबर, ईमेल ये सब है तो उसके लिए आप जो है यहाँ से ले सकते हैं यूज़ एग्जिस्टिंग लिस्ट। पहले से लिस्ट अगर बनी हुई है तो यहाँ से चुन सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आपको सिखाऊंगा एक नया लिस्ट तैयार करना। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे टाइप अ न्यू लिस्ट। उसके बाद यहाँ पे नए लिस्ट के लिए एक जो है विंडो ओपन होता है और यहाँ पे ये आपको बहुत सारे अलग अलग फील्ड देता है। फील्ड से पहले अगर ऊपर पढ़ेंगे तो दिया हुआ है type recipient information in the table. Recipient का मतलब होता है उस व्यक्ति का इंफॉर्मेशन डालिए जिसे आप ये लेटर भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पे टाइटल है, first name, last name, company name, address one, address two, city, state. तो यहाँ पे बहुत सारे फील्ड है, मुझे इतने चीज़ नहीं भरने हैं, मुझे तो चार या पाँच ही एड्रेस डालने हैं, तो ये फील्ड इतने नहीं चाहिए। तो इसे जो है आप कस्टमाइज कर सकते हैं, यानी कि बाकी के जो फील्ड है उसे आप हटा सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है कस्टमाइज कॉलम, और कस्टमाइज कॉलम में क्लिक करेंगे तो ये कस्टमाइज एड्रेस लिस्ट का विंडो ओपन होगा। अब यहाँ पे एक जो है कोई भी पहले से कैटेगरी जो दिया हुआ है फील्ड उसे सेलेक्ट करके और यहाँ पे माउस से डिलीट कर देना है। ये पूछ रहा है are you sure you want to delete this field, यानी कि क्या आप इस फील्ड को सही में डिलीट करना चाहते हैं, ये कंफर्म कराता है आपसे, तो आपको यस करना है, डिलीट हो गया। एक फील्ड को जब आप माउस से सेलेक्ट करके डिलीट कर लेते हैं तो आपको जो है एक शॉर्टकट की काम आ जाएगा। यहाँ पे आप डी वाई डी वाई करके यहाँ पे जितने भी फील्ड है उन्हें डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे करता हूँ डी और उसके बाद वाई, डी का मतलब हो गया डिलीट और वाई का मतलब हो गया यस, यस यानी कि कंफर्म दे दिया हमने यस। इस तरह से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो ये टाइटल है इसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ से भी डिलीट कर सकते हैं, यस कर देंगे, डिलीट हो गया। फर्स्ट नेम जो है इसे जो है हमें फर्स्ट नेम नहीं करना है, सिर्फ नेम यहाँ पे रखना है, तो इसे रीनेम कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे करूँगा रीनेम, रीनेम के लिए यहाँ पे इसे हटा देते हैं, सिर्फ यहाँ पे होगा नेम, ओके, ये रीनेम हो गया। उसके बाद एड्रेस यहाँ पे वन है, टू है, तो मैं एक को डिलीट कर देता हूँ और एक ही एड्रेस मुझे लेना है, तो इसे रीनेम कर लेंगे, सिंपल इसे रख लेंगे एड्रेस और ओके। उसके बाद सिटी रहेगा, स्टेट भी रहेगा, जिप कोड नहीं होगा, जिप कोड की जगह पिन कोड चाहिए हमें, तो इसे रीनेम करेंगे, इसे कर लेंगे यहाँ पे पिन कोड, पिन कोड हो गया, ओके कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कंट्री, ये सभी फील्ड नहीं चाहिए तो इसे जो है यहाँ से डिलीट कर देंगे इस तरह से क्लिक करके। और फ़ोन नंबर चाहिए तो इसे कर देंगे सिर्फ फ़ोन नंबर, यहाँ पे होम की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ फ़ोन नंबर होगा नॉर्मली। और ईमेल एड्रेस की ज़रूरत नहीं है, इसे डिलीट कर देंगे। अब मान लेते हैं कि अगर आपको कोई फील्ड अलग से ऐड करना है तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए आप चाहे तो अपने कीबोर्ड से ए दबा सकते हैं, ए दबा के ऐड कर सकते हैं या यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। लेकिन ए दबाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले आपको यहाँ से एक बार यूज़ करना पड़ेगा इस पर क्लिक करके। जैसे कि मान लेते हैं मैं जो यहाँ पे क्लिक करके और यूज़ करता हूँ, यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ मैं, विलेज, मैंने डाल दिया विलेज, ये मैंने विलेज डाल दिया, ओके कर दिया। एक मैंने एक बार यहाँ से ऐड कर लिया माउस से क्लिक करके, तो अब जो है अपने कीबोर्ड से ए दबा के ऐड कर सकते हैं। ए दबाएंगे तो अपने आप ये ऐड करने का विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे दे देता हूँ near, P L A C place, यानी कि अगर कोई आसपास कोई जगह है फेमस तो उसका एड्रेस यहाँ पे दे सकते हैं। तो ये तो मैंने आपको ऐड करना सिखा दिया, बाकी इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है तो इसे जो है मैं यहाँ से अभी हटा देता हूँ। स्टेट की भी ज़रूरत नहीं है, इसे भी हटा देते हैं। तो यहाँ पे हो गया name, address, city, pin code, phone. अब ये जो फ़ोन नंबर है ये सबसे लास्ट में यहाँ पे एंड में, मैं चाहता हूँ कि नेम के बाद, नेम के नीचे जो है फ़ोन नंबर रहे, नेम के बाद। तो नाम के बाद जो है फ़ोन नंबर लाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे इस पर क्लिक करके और इसे मूव अप करेंगे, यानी कि ऊपर इसे पहुँचाएंगे। तो और क्लिक करना है, यहाँ आ गया, फिर से क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक एक स्टेप करके यहाँ तक पहुँचा सकते हैं। उसके बाद ये जो एड्रेस है, एड्रेस को मैं चाहता हूँ सिटी के नीचे आए, तो एड्रेस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे करेंगे मूव डाउन, यानी कि नीचे नीचे ले आएंगे इसे। देखिए अब हो गया name, phone number, city, address, pin code, इस तरह से। उसके बाद करना है आपको ओके। ओके करने के बाद अब देखिए यहाँ पे कस्टमाइज होके सभी यहाँ पे फील्ड आ गए। अब यहाँ पे आपको नाम देना है, नाम मैं दे देता हूँ यहाँ पे रवि। रवि नाम देने के बाद आगे के फील्ड में यहाँ पे जाने के लिए क्या करना है आपको, अपने कीबोर्ड से टैब बटन दबा के जा सकते हैं या माउस से यहाँ पे क्लिक करके जा सकते हैं। रवि का फ़ोन नंबर दे देते हैं, ये फ़ोन नंबर दे दिया। उसके बाद टैब बटन दबाइए या माउस से क्लिक करके यहाँ पे आ जाइए। सिटी कहाँ है, सिटी नोएडा है, एड्रेस है नोएडा, एड्रेस है नोएडा, एड्रेस है सेक्टर चार, उसके बाद पिन कोड है दो सौ एक तीन सौ एक। उसके बाद फिर नया यहाँ पे एंट्री लेने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे क्लिक करना है न्यू एंट्री पे, या आप यहाँ पे एक चीज़ और कर सकते हैं, अपने कीबोर्ड से टैब बटन दबा के भी नया एंट्री ले सकते हैं। टैब बटन दबा के आप आगे फील्ड में भी बढ़ सकते हैं और एक नया एंट्री भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे एंटर करके एंट्री जो है वो ऐड नहीं होता है, यहाँ पे टैब बटन दबाना पड़ेगा, या फिर आप जो है यहाँ पे न्यू एंट्री पे क्लिक करके नया एंट्री ऐड कर सकते हैं। तो मैं करूँगा टैब बटन दबा के नया एंट्री ले लेते हैं, रोहित का फ़ोन नंबर दे देते हैं यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे दे देते हैं सिटी, उसके बाद यहाँ पे दे देते हैं इसका एड्रेस, पिन कोड। उसके बाद फिर से यहाँ पे न्यू एंट्री पे क्लिक करके एंट्री ले सकते हैं यहाँ पे आप।
आकाश का डाल देते हैं यहाँ पे। उसके बाद फिर से यहाँ पे न्यू एंट्री लेते हैं, सूरज का डाल देते हैं एड्रेस। अब तो इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे चार एंट्री मैंने कर दिया। और भी एंट्री यहाँ पे आपको करना है तो और भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो इतना एंट्री काफ़ी है, चार। तो इस तरह से आप जो है एंट्री यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ से कोई एंट्री डिलीट करना हो तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है डिलीट एंट्री, यहाँ पे क्लिक करके आप कोई एंट्री डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं ये सूरज का एंट्री जो है ये हमें नहीं चाहिए, तो इस पे जो है मैंने क्लिक किया सूरज पे और यहाँ पे कर देंगे डिलीट एंट्री और कर देंगे येस। देखिए एंट्री जो है वो डिलीट हो गया। अगर आपको यहाँ पे फाइंड करना है किसी का नाम तो यहाँ पे फाइंड पे क्लिक करके फाइंड भी कर सकते हैं। और कस्टमाइज कॉलम के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो तीन एंट्री है यहाँ पे, रवि का है, रोहित का है, आकाश का। इन तीनों लोगों को मुझे जो है क्या करना है, ये लेटर भेजना है। तो अब जो है इनका अभी मैंने क्या तैयार किया, एड्रेस लिस्ट, इसे कहते हैं एड्रेस लिस्ट। यहाँ पे एड्रेस लिस्ट जो है वो मैंने तैयार कर लिया। अब इसे सेव करना है तो यहाँ पे ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये आपको कहता है कि ये जो एड्रेस लिस्ट आपने तैयार किया है इसे कहीं पे सेव कीजिए। तो इसको जो है सेव कर देते हैं कहीं पे, नाम देके डॉक्यूमेंट में सेव करेंगे इसे। तो इसे जो है यहाँ पे डॉक्यूमेंट में क्लिक करके यहाँ पे डॉक्यूमेंट के अंदर सेव कर लेते हैं। इसे नाम दे देते हैं एड्रेस लिस्ट वन और उसके बाद सेव कर देना है यहाँ पे आपको। तो ये था सेकंड स्टेप, एड्रेस लिस्ट तैयार करने के बाद सेव करना था। और जब आप एड्रेस लिस्ट सेव कर लेते हैं उसके बाद मेलिंग के जो अलग फीचर होते हैं, जैसे कि ये एड्रेस ब्लॉक, ग्रीटिंग लाइन, ये सभी जो है यहाँ पे शो करेगा। देखिए आप जो है ये ऑप्शन ऑन हो गया, क्योंकि इससे पहले जो है मेल मर्ज का जो एड्रेस लिस्ट था वो नहीं था, इसलिए जो है ये शो नहीं हो रहा था। अब जो है ये शो कर रहा है। अब क्या करना है आपको, अब थर्ड स्टेप है यहाँ पे एडिट रेसिपेंट लिस्ट, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर आप किसी रेसिपेंट के लिस्ट को एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सॉर्ट, सॉर्ट मीन्स होता है अगर आपको किसी को सॉर्ट करना है तो सॉर्ट कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके। सेकंड है फिल्टर, अगर आपको कोई नाम यहाँ पे छाटना है तो फिल्टर कर सकते हैं। फाइंड डुप्लीकेट, अगर कोई डुप्लीकेट एंट्री है जैसे कि सेम नाम से डबल नाम है, ये फाइंड डुप्लीकेट, ये होता है डुप्लीकेट एंट्री को फाइंड करने के लिए। जैसे मान लेते हैं रवि नाम से यहाँ भी एंट्री है और फिर नीचे भी रवि नाम से सेम मोबाइल नंबर भी है, एड्रेस भी सेम है, सब कुछ सेम है, तो यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद है फाइंड रिसिपेंट, जैसे कि नाम से किसी व्यक्ति का नाम ढूंढना है यहाँ पे, तो यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये इतने सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, लेकिन मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है, यहाँ पे रवि का जो मोबाइल नंबर है ये मुझे यहाँ पे बदलना है। तो आप कैसे बदलेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे माउस से तो यहाँ पे कोई भी काम अभी नहीं होगा, क्योंकि जो भी मेलिंग आपने एड्रेस तैयार किया है मेन फाइल में आपको एडिट करना होगा। तो, तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है address list one dot M D B, यानी कि मेलिंग डेटाबेस। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे करना है एडिट। अगर ये यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो रिफ्रेश कर सकते हैं आप, तो यहाँ पे ये शो करेगा। उसके बाद करना है एडिट। एडिट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे ये एडिट करने का डेटा सोर्स ओपन हो गया और यहाँ पे आप रवि का मोबाइल नंबर आप बदल सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करके मुझे यहाँ पे करना है, ये लास्ट में सेवन नहीं है, मान लेते हैं एट है ये लास्ट में।
तो ये मैंने एडिट कर दिया। एडिट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव करना है। इसको सेव करेंगे तो उसके लिए यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करेंगे तो यहाँ पे ये पूछेगा कि जो भी आपने इसमें रेसिपेंट के लिस्ट में चेंजेस किया है वो यहाँ पे अपडेट करना चाहते हैं आप, तो यस अपडेट करेंगे तभी ये जो यहाँ पे सेव लेगा। तो यस करना है, यस कर दिया आपने, उसके बाद ओके कर देना है। तो ये जो है सेव हो गया। अब चौथा स्टेप है यहाँ पे इंसर्ट मर्ज फील्ड, यानी कि जो भी मेल मर्ज में फील्ड होते हैं उन फील्ड को यहाँ पे इंसर्ट करना है आपको अपने लेटर पे। तो यहाँ पे चलेंगे इंसर्ट मर्ज फील्ड, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे ले लेंगे नेम, नेम के नीचे यहाँ पे एंटर करके लगाएंगे फ़ोन नंबर। देखिए यहाँ पे एंटर करके नीचे लगाना है, नहीं तो सभी चीज़ें जो है एक ही साथ यहाँ पे चिपक जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लगाना है सिटी, फिर एंटर करके यहाँ पे लेना है आपको एड्रेस, फिर एंटर करके यहाँ पे ले लेना है पिन कोड। लेने के बाद यहाँ पे जो है अगर आप टू डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे दे दिया टू। इसे लगाने के बाद पांचवा स्टेप है प्रीव्यू। यहाँ पे क्लिक करना है आपको प्रीव्यू रिजल्ट, ये आपको दिखाएगा कि रिजल्ट जो है वो आपको कैसा मिलेगा बनके। तो यहाँ पे क्लिक करना है प्रीव्यू रिजल्ट पे। देखिए प्रीव्यू रिजल्ट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे नाम की जगह नाम आ गया रवि, फ़ोन नंबर की जगह रवि का फ़ोन नंबर है, सिटी की जगह रवि का सिटी है, सेक्टर एड्रेस आ गया, पिन कोड आ गया। ये लेटर मैं रवि को भेज रहा हूँ इसलिए यहाँ पे रवि का नाम भी होगा, फ़ोन नंबर, पूरा एड्रेस जो है रवि का होगा और नीचे मेरा नाम यहाँ पे लिखा होगा, जिससे जो है रवि जब ये लेटर पढ़ेगा तो उसे पता चलेगा कि ये लेटर जो है किसने भेजा है, तो वो नीचे नाम पढ़ सकता है मेरा। उसके बाद इसका अगर आगे का प्रीव्यू आपको देखना है तो वो भी देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे जाएंगे प्रीव्यू रिजल्ट ब्लॉक के अंदर, यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं आगे। देखिए रोहित का भी इसी तरह से बन के आएगा, उसके बाद आकाश का भी। तो ये तीन जो है लोगों के लिए मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। अगर आपको यहाँ पे भी किसी का नाम यहाँ पे खोजना है तो यहाँ पे फाइंड रिसिपेंट में क्लिक करके खोज सकते हैं। पांचवा स्टेप है फिनिश मर्ज। इसे करने से पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अगर आप लेटर में कोई डिज़ाइन करना चाहते हैं, कोई फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं तो पहले उसे आप यहाँ पे कर लें और करने के बाद जो है यहाँ पे आपको फिनिश मर्ज पे क्लिक करना है, क्योंकि जब आप यहाँ पे फिनिश मर्ज पे क्लिक करते हैं तो ये आपको फाइनल लेटर कैसा होगा वो जो है बना के आपको दे देता है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं फॉर्मेटिंग कर लेता हूँ। फॉर्मेटिंग के लिए जो है अगर आपको कुछ करना है तो यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि मैंने ये सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद मैं इसे बोल्ड कर देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसे रेड कलर में। बस इतना फॉर्मेट करने के बाद क्या करना है, आपको मेलिंग में जाना है और यहाँ पे करना है आप पांचवा स्टेप है फिनिश मर्ज। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछता है यहाँ पे कुछ ऑप्शन, जैसे कि एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट। ये यहाँ पे आपको कह रहा है कि इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पे आप देखना चाहते हैं सभी लोगों के लिस्ट, यानी कि जितने भी आपने लेटर तैयार किया है उन लोगों का लिस्ट जो है एक नए डॉक्यूमेंट पे आपको बना के दे देगा। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है प्रिंट। अगर आप डायरेक्ट लेटर को प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंटर में पेज लगाइए और डायरेक्ट यहाँ से प्रिंट कमांड का यूज़ करके प्रिंट कर सकते हैं।
लेकिन मेरे कंप्यूटर से कोई भी प्रिंटर अभी कनेक्ट नहीं है, तो इसलिए मैं जो है एक फाइल पे आपको सभी के लेटर ला के दिखाऊंगा। तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट। इस पर क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछता है कि आपको सभी लेटर देखने हैं सभी लोगों के, यानी कि तीन लोग थे यहाँ पे, तीनों के देखने हैं या किसी एक या दो का। अगर एक दो का देखना है तो यहाँ पे देख सकते हैं कितने से कितने पेज का। तो मैं यहाँ पे करता हूँ ऑल और उसके बाद कर देंगे ओके। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे नया फाइल आ गया बन के डॉक्यूमेंट लेटर वन के नाम से, और यहाँ पे सबसे पहले लेटर है रवि का, उसके बाद नीचे है यहाँ पे रोहित का, रोहित का भी प्रिंट कर सकते हैं, उसके बाद नीचे है आकाश का। तो तीनों लोगों का लेटर यहाँ पे बन के आ गया है और तीनों लोगों के लेटर में एक ही इन्फॉर्मेशन मैंने दे रखा है यहाँ पे कि एक तारीख से ऑफिस जो है वो ओपन हो गया है, आप सभी को आना है। तो इस तरह का लेटर अगर आपको भी भेजना है तो इस तरह से आप जो है मेल मर्ज का यूज़ करके आसानी से इस तरह का लेटर आप तैयार कर सकते हैं। अब इस लेटर को भेजते कैसे हैं वो आप जानते हैं कि इस लेटर को प्रिंट करने के बाद इन्वेलप में आपको डाल के पैक करना है, इन्वेलप के ऊपर एड्रेस आपको प्रिंट करना और उसके बाद पोस्टमैन के द्वारा ये लेटर आप भेज सकते हैं। आप चाहे तो इस फाइल को सेव भी कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके, और इस फाइल को सेव भी कर सकते हैं। आगे के ऑप्शन जो है वो मैं आपको नेक्स्ट video में बताऊंगा, इस video में इतना ही। इसी तरह की और भी video देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने subject go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो video के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के subject go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड में दिए बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए और इस video को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए subject go और सीखते रहिए।